हेलो फ्रेंड, अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. तो आज मैं बनाने वाली हूँ फ्रेंड्स फ़िश करी। और ये फ़िश को ना मैं आ, कल ही मतलब शैम ला करके दिए थे तो उसको अच्छे से क्लीन वगैरह करके हमने ना फ्रीज़ में स्टोर कर दिया था। और ये फ़िश अभी मैं सुबह में सुबह सुबह आज उठने के बाद जैसे ही मेरी आँख खुली ना तो मैं ना इसको जो है ना फ्रीज़र से निकाल करके बाहर रख दी थी कि ताकि इसका जो आइस वगैरह जो है ना अच्छे से हट जाए। तो खैर ये हट चुका है फ्रेंड्स और उस तरफ़ हमने राइस चढ़ा दी थी तो राइस भी हमारा हो गया और मॉर्निंग क्लास यहाँ चल रहा है तो आप लोगों को मैं बताती हूँ कि मैं ब्लॉग जब भी करती हूँ ना फ्रेंड्स कि आज का मुझे ब्लॉग करना तो मैं क्या काम करती हूँ मॉर्निंग में सबसे पहले, क्योंकि मॉर्निंग क्लास चलता रहता है तो मैं तो रूम का ऐसे भी ब्लॉग वगैरह आके नहीं कर पाऊँगी तो मैं किचन का ही अपना कुकिंग वगैरह का काम स्टार्ट कर देती हूँ कि मेरा एक रहता है फ्रेंड्स कि अगर सोचूँगी कि अरे ट्यूशन क्लासेस ख़त्म होंगे, फिर मैं अपना ब्लॉग शुरू करूँगी, फिर कुकिंग करूँगी तो मेरा ना पूरा टाइम ऐसे ही ख़त्म हो जाएगा, कोई चीज़ सही से नहीं हो पाएगा। क्योंकि ग्यारह बजे तक अभी जब से विंटर आया, ग्यारह बजे तक लास्ट क्लास चलता है फ्रेंड्स, ग्यारह सवा ग्यारह हो जाता है। तो अगर मैं क्या उस इंतज़ार में बैठी रहूँगी तो आप आप खुद सोचिए कितना लेट हो जाएगा। तो मैं क्या काम करती हूँ ना, सुबह उठने के बाद अच्छे से फ्रेश वगैरह होने के बाद मैं डायरेक्ट किचन में जा करके जो भी सब्ज़ी वगैरह आई रहती है, मैं एक दिन पहले मंगवा लेती हूँ और कुकिंग में अपने लग जाती हूँ। शाम जब तक पढ़ा के फ्री होते हैं, मैं अपना कुकिंग वगैरह, किचन के क्लीनिंग वगैरह सारी चीज़ों को कंप्लीट करके फ्री हो जाती हूँ। तो उसके बाद जो फिर जब आती हूँ ना फ्रेंड्स रूम में तो फिर बाकी मेरा जो भी कुछ कुछ छोटा मोटा काम रहता है, मेरा अपना पर्सनल जो, वो सब मैं कर लेती हूँ। तो ऐसे करके मैं अभी अपनी रूटीन रखती हूँ फ्रेंड्स। तो ये ब्लॉग फ्रेंड्स उसी दिन का है जिस दिन मेरा तबीयत ख़राब का सेकेंड डे था मतलब वही जो कफ कोल्ड हो रखा था, और जिसके तीसरे दिन मेरी तबीयत बहुत ज़्यादा बिगड़ गई थी, जिसका हमने पाँच छः मिनट का आप लोगों को वीडियो भी डाला था। तो ये उसी दिन का फ्रेंड्स, लेकिन वही है ना कि ये ब्लॉग बना हुआ था, मैंने आप लोगों को कहा था कि मैं एडिट वगैरह सिर्फ़ करना मेरा बाकी रह गया था। तो अब जैसा कि फ्रेंड्स मैं ठीक हूँ, आप लोगों ने बहुत सारी ब्लेसिंग दी है मुझे, बहुत ज़्यादा, मुझे बहुत अच्छा लग रहा था फ्रेंड्स। आप लोगों ने कमेंट में इतने सारे ब्लेसिंग दिए मुझे कि तुम जल्दी ठीक हो जाओ ये वो, और आप लोगों को जो भी चीज़ें पता थी, जितने नुस्खे सब आप लोगों ने मुझे सजेस्ट किए, तो बहुत अच्छा लगा। और बहुत सारी चीज़ों को हमने फॉलो भी किया फ्रेंड्स, और मैं माशाल्लाह अब ठीक हूँ, बहुत अच्छी हूँ, बस हल्का फुल्का उसका हल्का सा असर है, वो तो इतनी जल्दी नहीं जाएगा ना फ्रेंड्स। ऐसे भी मौसम यहाँ का, जैसे आज की बात बता रही हूँ अभी की, जब मैं वॉइस ओवर कर रही हूँ तो अभी एकदम धूप निकली हुई है, गर्मी जैसा लग रहा है, लेकिन किसी भी टाइम फिर एकदम धूप निकल हट जाएगी और फिर ठंडी जैसा लगने लग जाता, तो ये चीज़ तो असर करेगा ही ना फ्रेंड्स, तो ये चीज़ है। बाकी मैं ठीक हूँ। तो फ्रेंड्स यहाँ पे मैं फ़िश में वही टर्मेरिक पाउडर और सॉल्ट वगैरह सब मिक्स करके यहाँ पे ऑयल में फ्राई कर रही हूँ। जो मेरा ओल्ड तरीका है, पुराना तरीका है फ्रेंड्स, उसी टाइप से मैं बना रही हूँ। इसकी रेसिपी तो मैंने बहुत बार आप लोगों से शेयर कर रखी है, बट हाँ जो लोग नए जुड़ते फिर मांगेंगे तो मैं बीच बीच में ना इसको बताती जाऊँगी। तो अभी तो मैं फ़िलहाल फ्राई कर रही हूँ सॉल्ट और ये टर्मेरिक पाउडर ऐड करके, तो वो आप देख लें। और इस तरफ़ ना मैं मसाले की भुनाई भी शुरू कर दूँगी। मैं जब भी फ़िश करी बनाती हूँ ना फ्रेंड्स, तो ऐसा ही करती हूँ, फ्राई करती हूँ एक तरफ, एक तरफ मसाले का को भूनना शुरू कर देती हूँ। क्योंकि फ़िश का आप लोग कौन कौन एग्री करेंगे, फ़िश का जो मसाला भूनने में ना थोड़ा वक्त लेना पड़ता है, धीमी धीमी आंच पे आप अच्छे से भून भून के पका पका के मसाला उसकी बनाएँगे, ग्रेवी रेडी करेंगे ना, तो ग्रेवी बहुत बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है।
तो मैं तो ऐसा ही करती हूँ। तो इसीलिए इस तरफ़ हमने ले लिया कढ़ाई, उसमें हल्का सा ही हमने ऑयल लिया, आप देख रहे हैं, क्योंकि फिर ये जो फ़िश फ्राई होकर ऑयल बचेगा, उसको फिर मैं, मैंने उसी में ऐड करना तो इसलिए मैंने पहले कम लिया। पाँच फोरन होता वो मैंने डाला, पाँच फोरन चटक गया तो मैंने टर्मरिक पाउडर और रेड चिली पाउडर को उसी में डाल दिया। उसके बाद जो, जब वो हल्का सा उसका जो कच्चापन होता है वो ख़त्म हुआ ना फ्रेंड्स, फ़ौरन फ्लेम लो करके तब हमने क्या कम किया, उसमें जो है ना मैंने बनाया था मस्टर्ड सीड्स, ऑनियन और गार्लिक का पेस्ट और थोड़ा सा जिंजर भी हमने डाला था तो उसको जो है ना हमने उसमें ऐड कर दिया। अब क्या कम करूँगी ना फ्रेंड्स उस तरफ़, क्योंकि फ़िश का जो है ना मसाला उस से ना बहुत छींटे उड़ते हैं तो मैं क्या काम करती हूँ, ढक्कन डाल के उसको धीमी आँच पे खूब भूनूँगी ताकि उस मतलब बहुत अच्छा सा टेस्ट आ जाता है मसाले में। और इस तरफ़ देखिए एक बार एक लेयर मतलब हमारा फ़िश हो गया कंप्लीट, अब दूसरी बार इसको फ्राई कर रही हूँ मतलब दूसरे वाले को बची हुई जो है। और हाँ इसमें से मैं अभी तो पूरा बना लूँगी, ये सब्ज़ी ना दो दिन तक आराम से हमारी चल जाएगी। और ऐसे भी आज मेरी थोड़ी तबीयत भी सही नहीं लग रही थी तो हमने, नहीं तो मैं फ्रिज में थोड़ा उठा देती, चार पाँच पीस फिर किसी दिन होता, लेकिन मैं सोची कि बना ही ले रही हूँ क्योंकि क्या पता कब क्या हो जाए। तो खाना कम से कम रहेगा ना घर में फ्रेंड्स तो आराम रहेगा। शाम का क्या प्रॉब्लम है ना कि उनको जितना भी बाहर से अगर ज़रूरत पड़ती है, बहुत तबीयत ख़राब होती है ना हमारी तो वो बिरयानी ला के खा ले, ये ला के खा ले, वो ला के खा ले, लेकिन उनको तसफ़ी ही नहीं होती है। उनको जब तक खाना मैं ना बना के दूँ ना, वो घर का खाना नहीं खाए ना, तब तक तसफ़ी नहीं होती। और यहाँ पे देखिए, मसाला हमारा एकदम अच्छे से भून चुका था तो इसमें हमने थोड़ा सा पानी ऐड किया है। अब मैं क्या कम करूँगी, फ़िश फ्राई होकर के जो ऑयल हमारा बचा है फ्रेंड्स, उसको भी इसमें अभी ऐड कर दूँगी। और यहाँ पे साथ साथ एक चीज़ और करूँगी, टमाटर है फ्रीज में तो नहीं रहता तो आप देखते मैं स्किप भी कर देती हूँ। मेरे लिए वो चीज़ ज़रूरी नहीं होता कि नहीं इसको इसमें जाना है तो डालना ही डालना। मेरे घर में अगर रहता तो मैं डालती हूँ, नहीं रहता तो मैं स्किप भी कर देती हूँ। हर चीज़ों के लिए पीछे नहीं पड़ जाती हूँ कि नहीं इसके बिना ये चीज़ नहीं बनेगा। मैं कोशिश करती हूँ कि इसके बिना भी बना लूँ कुछ अच्छा सा, तो बन ही जाता है। हालाँकि फ़िश में टमाटर वगैरह डालने से और ज़्यादा जायका अच्छा होता है, लेकिन नहीं रहता तो मैं स्किप भी कर देती हूँ। तो हाँ देखिए यहाँ पे फिर मैं ना इसी मसाले में ये टमाटर को डाली हूँ फ्रेंड्स। अब इसको गलने तक आपको भूनना है, तो इसके लिए मैं इसे अच्छे से मिक्स कर दूँगी। उसके बाद ढक्कन रख के पहले अच्छे से मिला करके, और देखिए उस तरफ़ का ना फ्लेम को मैंने गैस को बंद कर दिया और इस तरफ़ मैंने कर लिया। और इसमें जो फ़िश का ऑयल बचा था ना उसको भी हमने डाल लिया फ्रेंड्स, और इसको इस तरफ़ कर दिया। अब ढक्कन डाल दूँगी, मिक्स देखिए अच्छे से हो चुका है। तो ये टमाटर ना एकदम मक्खन की तरह इसके अंदर गल के एकदम मेल्ट हो जाएँगे, तो फिर बहुत अच्छा सा ना थिक सी ग्रेवी रेडी होगी। तो वही चीज़ है फ्रेंड्स, बस क्विक वाली रेसिपी भी आप लोगों से शेयर करती जा रही हूँ। और हाँ फ्रेंड्स, एक चीज़ और बोलना चाहूँगी, एक कमेंट बहुत प्यारा आया था, उन्होंने कहा था ना कि आपको ना किसी की नज़र लग गई है, तो ऐसा तो कुछ है नहीं नज़र लगने के लिए फ्रेंड्स, लेकिन फिर भी आ, कहा जाता सुनती हूँ, बट नज़र तो नहीं, लेकिन हाँ ठंडी मुझे बड़ी लगती है, <laughs> नज़र का तो दूर दूर तक पता नहीं है फ्रेंड, बट हाँ ये चीज़ है कि ठंडी लगती है। और यहाँ पे ना फ्रेंड्स, मैं मुझे अभी भी फीवर था और गला एकदम ऐसे हो रहा था ना, तो मैं यहाँ पे गुनगुना कर ली थी पानी को और उसको सिप सिप करके आ करके मैं सोची कि जब तक उधर मसाला भून रहा है जब तक मैं पानी पी लूँ।
उसको कंप्लीट करने के बाद फिर मैं अगेन किचन की तरफ़ ही बढ़ी हूँ। मतलब ज़्यादा डिस्टेंस तो हमारे रूम का, किचन का है ही नहीं है फ्रेंड्स। एक रूम है, दूसरा हॉल रूम है, उसी में किचन, बाथरूम सारा चीज़ अटैच तो ज़्यादा डिस्टेंस पड़ता नहीं है। तो फिर से मैं आ गई हूँ और देखिए यहाँ पे टमाटर एकदम अच्छे से मेल्ट हो चुका है। <clears throat> अब यहाँ पर थोड़ी देर इसकी भुनाई वगैरह करूँगी, टमाटर जो हल्के टुकड़े टुकड़े रहेंगे उसको थोड़ा सा मैं स्पून से ही मैश करूँगी, उसके बाद क्या कम करूँगी, फिर ग्रेवी वगैरह लगा करके जो आप लोग देखेंगे ही फ्रेंड्स, आप लोग अपनी निगाहें बनाए रखे, उसके बाद ना ये कर दूँगी। आप कुत्ते की बोलने की आवाज़ हो जा रही होगी फ्रेंड्स, अभी मतलब दिन का टाइम है फ्रेंड्स, एक बज रहा है और अभी भी मैं वॉइस ओवर कर रही हूँ ना, सुबह से इंतज़ार कर रही हूँ कब लोगों की हलचल यहाँ से ख़त्म होगी तो मैं वॉइस ओवर करूँगी करूँ। और अभी लोगों का यहाँ पे नीचे में धूप आता है तो लोग आकर के बैठ जाते हैं, जैसे इधर उधर की थोड़ी एजेड लेडीज़ लोग तो वो सब इतना ज़ोर ज़ोर से बात करती है तो उसकी कंटिन्यू क्योंकि मैं फ़र्स्ट फ्लोर में रहती तो आवाज़ आ रही थी तो उस वजह से मैं कब से वेट कर रही थी। और अभी वो लोग गई हैं तो देखिए कुत्ते बोलने की आवाज़ शुरू हो गई है। तो यही सब प्रॉब्लम है, इसीलिए मैं वॉइस ओवर ज़्यादातर कोशिश करती हूँ ना फ्रेंड्स कि मैं नाइट में कर लिया करूँ, क्योंकि नाइट में वॉइस ओवर करती हूँ तो वो एकदम स्मूथली जाता है। आप लोग को खटपट थोड़ा बहुत तो जाता ही जाता है, लेकिन इतना ज़्यादा नहीं जाता है। बट कोई नहीं, आप लोग मैनेज कर लेना। तो यहाँ पे देखिए हमने ग्रेवी लगा दी है फ्रेंड्स, और इसमें अब सारे फ़िश के पीसेस को मैं ऐड करूँगी। सॉल्ट यहाँ पे हमने टेस्ट कर लिया था तो थोड़ा सा ना मुझे कम लग रहा था तो मैंने थोड़ा सा फिर से इसमें सॉल्ट ऐड कर दिया और धनिया पत्ती अभी मैं ऐड करूँगी इसमें और उसके बाद फ़िश सारे ऐड कर दूँगी। तो आप लोग को बस इतना कहना चाहूँगी फ्रेंड्स कि मुझे ना क्या हो रहा है ना फ्रेंड्स, देखिए अभी मैं कैसे थोड़ा थोड़ा ठंडी वगैरह मुझे लग रही है, जैसे मैं शुरू में मेरा वेट था ना तो हालाँकि अभी भी उतना वेट हमने पुट ऑन नहीं किया, बट हाँ वेट तो मेरा अच्छा खासा पुट ऑन पहले से हो चुका है। तो मेरे साथ ना ये सेम प्रॉब्लम हो रही थी, मैं आए दिन बीमार पड़ रही थी जैसे अभी। तो अभी तो खैर ये ठंडी वगैरह वाला ये तो अलग प्रॉब्लम हो गई, लेकिन लास्ट टाइम आपने देखा जो भी इश्यूज मेरे साथ थे उन सब चीज़ों की वजह से जो मैं बीमार पड़ी, बहुत ज़्यादा हो रहा था ये सब सारी चीज़ें। तो एक तो उन सब चीज़ों से कुछ ही दिन हुआ है उभरे हुए फ्रेंड्स, फिर मैं डाइट पे आई, डाइट मैं कंटिन्यू रख नहीं पाई क्योंकि मैं बोली ना पता नहीं मेरे दिलो दिमाग के साथ क्या हो रहा है ना फ्रेंड्स, मैं जो खुद इतना स्ट्रांगली सारी चीज़ों को हैंडल करती थी अपने डाइट वगैरह को, वो मैं आज मतलब अभी का वक्त मेरा कैसा हो रहा है, क्या हो गया ना फ्रेंड्स, हो ही नहीं रहा मुझसे। यहाँ पे देखिए फ़िश बन के हमारी रेडी हो चुकी थी फ्रेंड्स, हमने गैस को ऑफ कर दिया था। और अब मैं बस वही आप लोगों को सोचिए एक बार अपना शकल दिखा दूँ, क्योंकि अभी मैं आ गई हूँ फ्रेंड्स रूम में और मैं थोड़ा सा नाक एकदम जाम हो रहा था ना, तो मैं थोड़ा सा विक्स ले करके वही उससे को स्मेल कर रही थी कि थोड़ा सा नाक वगैरह खुले, थोड़ा सा सर वगैरह में लगाऊँगी क्योंकि हेडेक बहुत हो रहा था। और यहाँ पे सोफे के पास मैं विंडो खोल दी थी तो धूप भी आ रहा था, तो इसलिए मैं यहीं पे बैठ गई हूँ। हाँ तो मैं वही कह रही थी कि फ्रेंड्स मेरा, मुझे ऐसा फील हो रहा है कि मेरा वेट बढ़ गया है ना, इसीलिए मेरा हेल्थ जैसे थायराइड बढ़ा होगा, हार्मोन इम्बैलेंस है तो वो सब चीज़ों की वजह से हर एक चीज़ मुझे और इम्यूनिटी पावर मेरी काफ़ी वीक हो गई है, जिसकी वजह से ना मुझे ना ऐसे तो ठंडी शुरू में भी फ्रेंड्स जब मैं वे, अपना वेट कम कर ली थी तब भी मेरे हैंड वगैरह में पेन हो ही जाता था। आप मेरा लास्ट विंटर वाला भी ब्लॉग देख सकते हो, उसमें भी सेम इशूज़ थे। तो लेकिन हाँ इतना था कि इतना नहीं हो रहा था। अभी देखिए, अभी ठंडी जब से आई है, मैं कई बार हो चुका है। हाँ हर बार आप लोगों को बता ही नहीं क्योंकि कई बार नॉर्मल आया गया तो मतलब क्या हर दिन आप लोगों को बताऊँ कि मैं बीमार मैं बीमार, फिर आप लोग भी बोर हो जाएँगे, है ना? तो इसलिए मैं चीज़ों को कुछ कुछ चीज़ों को आप लोगों से हाइड भी कर लेती हूँ। लेकिन वही है ना कि कुछ चीज़ें ज़्यादा होती है तो फिर तो दिखाना बनता है ना, क्योंकि आप लोग खुद भी <laughs> बड़े ही चला के गेस करेंगे ही ना। तो वही चीज़ है ना फ्रेंड्स तो इसीलिए सो मेरा बहुत ज़्यादा मतलब ये हो गया फ्रेंड्स कि अपने आप को अंदर से थोड़ा स्ट्रांग करना, अपना माइंड सेट करना और वेट लॉस करना दोनों मतलब बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो गया। तो इंशाल्लाह मैं सोच रही हूँ बार बार तो आप लोग को बोल रही मैं अपने आप को पहले अंदर से ये कर लूँ कि मैं हाँ मुझे करना ही करना, तब जा कर के ना मैं उस चीज़ को कंटिन्यू कर पाऊँगी। तो यहाँ पे फ्रेंड्स भूख लग गई थी हम दोनों को तो हम दोनों यहीं पे धूप में ही आज मैट पे यहीं पे नीचे पे बैठ गए हैं, क्योंकि यहाँ पे धूप आ रही है ना फ्रेंड्स। एक चीज़ हमारे रूम का अच्छा है फ्रेंड्स ठंडी के टाइम में ना ये वाला सामने वाले विंडो से ना विंडो खोल देने से ना रूम में अच्छी खासी धूप आ जाती है। तो जैसे आपको ठंडी लग रही हो ना तो धूप में आराम से बैठ सकते हैं। तो वही हम लोग बैठ गए थे और मैं खास करके धूप के तरफ़ ही साइड बैठी थी कि ताकि जो है ना सैम उस साइड बैठे हुए मुझे थोड़ी धूप लगे। खाना खाते होते थोड़ा सा मतलब ऐसी जस्ट दो तीन मिनट लेटी होंगी फ्रेंड्स और बच्चे आ गए थे ट्यूशन के तो मैं सोची कि ट्यूशन भी करा ही लेती हूँ क्योंकि मैं नहीं कराऊँगी तो और कौन कराएगा, और कोई ऑप्शन भी नहीं है। तो यहीं पे मैं बच्चों को सारा पढ़ा रही हूँ, हालाँकि यकीन मानिए मुझे ना यहाँ पे एकदम पढ़ाने का मन ही नहीं कर रहा था, क्योंकि अंदर से जब फीवर वगैरह रहता है तो ऐसे ही आपको थोड़ा ना मन इरीटेट सा होता है ना फ्रेंड्स। और ख़ास करके सर्दी सर्दी में तो और अजीब मन होता है, जब नोज़ वगैरह आपका सही से क्लियर नहीं हो, हेडेक होता हो तो और मन अजीब होता है। बट क्या करूँ, हम लोगों की ये रोज़ी रोटी है तो करना ही पड़ता है। तो बस बच्चों को यहाँ पर मैं ट्यूशन पढ़ाई, उसके बाद फ्रेंड्स ना सैम को लग रही थी भूख, तो मैं सोची आज क्या बनाऊँ नाश्ते में, तो मुझे याद आया कि गाँव से ही ना थोड़ा सा ये सेवई आया था, ये रुमाली सेवई, ऐसे तो मिलता यहाँ भी है बट गाँव से आया था तो गाँव का ये तोहफा भी हो गया। तो मैं सोची कि थोड़ा सा इसी का मैं मीठा बना दे रही हूँ। तो घी तो है नहीं फ्रेंड्स, तो मैं फॉर्चून ऑयल में ही बनाऊँगी, ना कोई घर में ड्राई फ्रूट्स है, कुछ भी नहीं है, मगर मैं बोली ना नहीं भी है तब भी मैं बना देती हूँ, मैं कुछ भी कर देती हूँ <laughs> बट अटपटा कुछ भी कर देती हूँ, बट है कि थोड़ा आदमी खा लेगा, हो गया, नाश्ता ही तो करना है। और इसके साथ मैं देख रही हूँ शाम को दे दूँगी, उसका थोड़ी देर के बाद चाय वगैरह बना लूँगी, क्योंकि मैं अभी सोच रही थी फ्रेंड्स जब इस टाइम ऐसा था कि मैं इस टाइम ना ये बना लूँ, जिंजर टी बना करके थोड़ा सा फिर से पी लूँ कि ताकि मेरे बॉडी में थोड़ी सी हीट सी आए और मेरा अच्छा सा थोड़ा सा मन हो। तो इसको हमने पहले फ्राई कर लिया फ्रेंड्स, और घी नहीं था तो वही फॉर्चून ऑयल में किया। फिर से हमने अगेन फॉर्चून ऑयल थोड़ा सा लेकर के, और देखिए इत्तफाक की बात इलायची भी नहीं था, एक ही पीस था, तो उसको हमने हल्का सा क्रश करके और उसको बीच से चीरा लगा के डाल दिया है ऑयल में। जब वो अच्छे से चटक गया था तब यहाँ पे हमने पानी वगैरह डाल दिया है। और पानी जब ये हो गया तो इसमें मैं शुगर का पाउडर डाल रही हूँ जो बना के रख रखी हुई थी। और वो घर में ही मैं बना लेती हूँ तो वो अच्छे से जब बॉयल हो गया तो इसमें मैं ये मिला दूँगी और बहुत अच्छे खिले खिले से बन जाते हैं। लेकिन वही है कि थोड़े से ड्राई फ्रूट्स रहते हैं ना फ्रेंड्स तो और मज़ा आता है खाने में। लेकिन नहीं, हम मुझे अच्छे लगे थे और मुझे ना रुमाली से वही पसंद है। मैं कभी कभी बनता है ना जैसे इसके ईद वगैरह के टाइम में या उसी ईद के टाइम का बच्चा रह गया। आप लोग कौन कौन ऐसा करते हैं कि जैसे ईद वगैरह में रमज़ान में आए रहते ये सब चीज़ बाद में जब बच जाता है तो फिर हम लोग ईद रमज़ान रमज़ान और ईद के कई दिन के बाद तक बना बना के बीच बीच में खाते हैं ना तो मैं ये अक्सर करती हूँ। लेकिन हाँ ये अभी तो फ़िलहाल गाँव का आप लोगों ने देखा ये तो मैं ये यहाँ पे ना ऐसे ऐसे इसको कर रही थी ताकि एक दूसरे में ज़्यादा नहीं चिपके और चिपकता भी नहीं है। तो ये लेकर के अब जा रही हूँ रूम में, थोड़ा ये श्याम खाएँगे, थोड़ा मैं खाऊँगी और आज का हम लोगों का फ्रेंड्स यही हो जाएगा नाश्ता। और इसी के साथ फ्रेंड्स मैं आप लोगों से करती हूँ टाटा, बाय बाय। चलिए मिलती हूँ नेक्स्ट डे नेक्स्ट ब्लॉग के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, अपना ख्याल रखना फ्रेंड्स।